Hello friends, once again welcome back to my YouTube channel. आज का टॉपिक है कि पति आपकी इज्जत कैसे करें, आपकी वैल्यू कैसे करें, आपकी रेस्पेक्ट किस तरह से करें, आपको बहुत बहुत प्यार करें, आपकी बहुत इज्जत करें, सबके सामने आपकी तारीफ़ भी करें। तो इसके लिए आपको करना होगा, पहला अपने इन-लॉज़ की कदर करें। तो अपने इन-लॉज़ की कदर करना, कुछ लोग होते हैं गालियाँ देते हैं, कुछ कहते हैं, सामने उनकी तारीफ़ें कर रहे हैं, पीठ पीछे उनको गालियाँ दे रहे हैं, तो इस तरह का ना करें। क्योंकि अगर आप अपने इन-लॉज़ की कदर करेंगे, उनकी रेस्पेक्ट करेंगे, उनकी सेवा करेंगे, तो ऑब्वियसली आपके पति आपकी इज़्ज़त करेंगे, आपको सम्मान देंगे, आपकी तारीफ़ करेंगे। क्योंकि कोई भी नहीं चाहेगा कि कोई भी आके उसके माँ बाप को गालियाँ दे या उनके माँ बाप को कोई कुछ कहे। अगर वो खुद कुछ कहता है उसको कहने दो, लेकिन आपको कुछ भी नहीं कहना है अगर आपको अपने घर में अपने संबंध अच्छे बनाने हैं तो। दूसरा नंबर आता है अपने पति के काम की इज्जत करें। वो काम कर रहा है, आप उसको बार बार जाके टॉर्चर कर रहे हो, आप ऐसा क्यों कर रहे हो, आप मुझे टाइम ही नहीं दे रहे हो, आप बच्चों को टाइम नहीं दे रहे हो, या आप मुझे यहाँ घुमाने ले जाओ या वहाँ घुमाने ले जाओ। इस तरह से जब वो काम कर रहे हैं उस टाइम पे बिल्कुल भी ना बोलें। जब वो फ्री होते हैं उस टाइम पे आप उनका भले दिमाग खाओ, कोई दिक्कत नहीं है, पर जिस टाइम पे वो काम करते हैं उस टाइम पे उनको डिस्टर्ब बिल्कुल नहीं करना चाहिए। क्योंकि अगर आप उनको इस तरह से डिस्टर्ब करते रहोगे तो एक दिन ऐसा आएगा कि वो आपसे छुटकारा पाने के लिए जानबूझ के काम करने लगेगा और फिर वो बोलेगा नहीं अभी मुझे टाइम ही नहीं है, ये वो। तो इस तरह से जब वो काम करते हैं आप अपना कुछ और काम करिए, जब वो फ्री हो जाएंगे फिर आप अपनी जो बात है उनके सामने रख सकते हो। हाँ, अब तीसरा नंबर आता है कि अपना मेरा, मतलब अगर आप भी कमा रहे हो, पति भी कमा रहे हैं, तो आप अपनी सैलरी को छुपा छुपा के रख रहे हो, उनको उनकी सैलरी को बोल रहे हो आप अपना खर्च करो। ऐसा नहीं करना है। आप कमा रहे हो या वो कमा रहे हैं, एक ही बात है। आपको उस पैसे का किस तरह से यूज़ करना है, दोनों मिलकर उसको सॉल्व करिए, ना कि अपना मेरा करिए कि नहीं आप कमा रहे हो वो भी मेरा है, मैं कमा रही हूँ वो भी मेरा है, मैं अपना बचा के रखूँगी, आप अपना खर्च करो। ऐसे नहीं करना है भाई, दोनों का है, दोनों को अच्छे से मिलकर उस घर संभालना है, कैसे मैनेज करना है, दोनों को ही संभालना पड़ता है ये चीज़ें। तो इस तरह का कभी ना करें कि नहीं तो अच्छा नहीं होता घर में, ये चीज़ों से फिर काफ़ी गलत असर पड़ता है। तो इस तरह का काम बिल्कुल भी ना करें। फ़ोन फ़ोन नंबर पे आता है कि आपके पति का पेट निकल रहा है और आप उनको बोल रहे हो बार बार भाई ये मत खाओ, ये मत खाओ, ऐसा मत खाओ, वैसा मत खाओ। भैया उनको खिलाओ, क्योंकि खाना ही सबसे अच्छी चीज़ बनाई है कि प्यार पाने के लिए खाना खिला दो भाई, तारीफ़ों का भंडार मिल जाएगा। तो अच्छा अच्छा खाना बना के खिलाओ, बट ये करो कि उनको एक्सरसाइज करवाओ, जिम करवाओ, जो भी आपसे होता है वो करवाओ, वॉक करवाओ, सुबह पाँच बजे उठाओ, जाओ वॉक पे, बट उनको खाना दो भाई। ऐसा मत करो भाई तुम मोटू हो रहे हो, पेट निकल रहा है, खाना मत खाओ। अगर हमारा भी निकल आता है पर हम खाना थोड़ी ना छोड़ देंगे, कभी कभार तो खाते ही हैं। मेरे पति तो कभी नहीं मानते, मैं उनको मना करूँगी नहीं ये मत खाओ, इतनी ही खाओ <laughs> तो वो तो बिल्कुल और भी खाएंगे फिर। तो ऐसे मत करो, उनको खाना खाने दो अच्छे से, बट उनको एक्सरसाइज, जिम वगैरह ये चीज़ें उनको करवाओ तो वो भी खुश, आप भी खुश। और अच्छा अच्छा खाना बना के खिलाना भी चाहिए घर में, क्योंकि इससे तारीफ़ें मिलती हैं और हम भी अच्छा अच्छा डिश बनाना सीखते हैं। अब आता है पाँच नंबर पे कि हम अपने पति का सपोर्ट करें, ज़्यादा नहीं कम करें। अगर हम कमा नहीं सकते तो हम उसको खर्च तो ना करें, उसको सेव करें। जैसे हम कमा नहीं रहे लेकिन हमें पोछा वाली चाहिए, झाड़ू वाली चाहिए, बर्तन वाली चाहिए, कपड़े प्रेस वाली चाहिए, कपड़े धोने वाली चाहिए, और बच्चों का ट्यूशन क्लास भी लगाना है, और ये भी और वो भी, और जिम भी लगाना है। अब काम करो मत, जिम लगाओ, तो क्या मतलब है, घर के काम ही कर लो भाई। अगर पोछा डंडे की जगह हाथ से लगाओ, एक्सरसाइज हो ही जानी है, तो हम उस चीज़ को बचा सकते हैं। अगर हम कमा नहीं सकते तो हम उस चीज़ को, पैसों को बचा सकते हैं, इस चीज़ में हम उनकी हेल्प कर सकते हैं। अगर इस वीडियो से आपको थोड़ा सा भी कुछ सीखने को मिले तो इस चैनल को प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। Thank you, thank you for watching.